नमस्कार दोस्तों, Hindi Wale Sir यूट्यूब चैनल में आपका एक बार पुनः हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं बात करने जा रहा हूं DSSSB के द्वारा जो हाल ही में 28 अगस्त को Tgt hindi का एग्ज़ाम लिया गया था मेल कैटेगरी का, उसकी Expected कट ऑफ क्या रहने वाली है उसकी चर्चा हम लोग आज इस वीडियो में करने वाले हैं। तो ये एग्ज़ाम हो चुका है और आंसर की भी आ चुकी है इसकी। सबसे पहले बात करते हैं कि पेपर का स्तर कैसा था, यानी कि किस तरीके के सवाल पूछे गए थे और क्या एक्सपेक्टेशन थी लोगों की कि इस तरीके के सवाल आएंगे कि नहीं आएंगे, वो जान लेते हैं। सबसे पहले पहला पेपर, दो पेपर हुए थे, यानी कि एक ही पेपर में दो पोर्शन थे। पहला पेपर जो 100 नंबर का था, जिसमें पांच अलग-अलग हिस्से थे, पांच अलग-अलग पोर्शन थे। पहला सामान्य हिंदी, सामान्य अंग्रेजी, अंकगणित, मेंटल एबिलिटी और पांचवा पोर्शन जो था वो सामान्य ज्ञान से संबंधित था। तो जनरल हिंदी का पेपर एकदम सरल से आया था, एक पैराग्राफ था, आसानी से सब लोगों ने किया था और हिंदी वालों ने बड़ी आसानी से किया था। जनरल इंग्लिश का पेपर सरल से थोड़ा सा ऊपर लेवल का था, न-, कुछ नए सवाल जो है वो देखने को मिले थे। अंकगणित का पेपर यानी कि मैथ का पेपर थोड़ा टफ था। टफ इसलिए था क्योंकि एक कैलकुलेशंस बहुत ज़्यादा थी, लेंथी थे सवाल और टाइम ज़्यादा कंज्यूम कर रहे थे, इसलिए मैक्सिमम हिंदी के कैंडिडेट्स ने ये पोर्शन छोड़ा है। मेंटल एबिलिटी एकदम सरल फ्लैट सवाल थे। जनरल अवेयरनेस यानी कि जीके के सवाल जो थे वो थोड़े से लीक से हट कर थे, अलग तरीके के सवाल थे, इसको मॉडरेट लेवल कहूँगा मैं। दूसरा पेपर जो सब्जेक्ट स्पेसिफिक था, एक ही पेपर में इंक्लूड था, कंटिन्यू 200 सवाल थे, उ-, उसमें तीन हिस्से लगभग कर दिए मैंने, यानी कि तीन हिस्सों से सवाल आए थे। काव्यशास्त्र से सवाल आने थे लेकिन इस पेपर में आए नहीं थे। कोई इक्का दुक्का सवाल काव्यशास्त्र से संबंधित था, जैसे अलंकार पूछ लिया था एक। तो ग्रामर यानी कि व्याकरण, व्याकरण मॉडरेट लेवल का था, बिल्कुल सरल भी नहीं था और कठिन भी नहीं था, सामान्य था। और Hindi sahitya का इतिहास यानी कि साहित्य के जो सवाल आए थे इस पेपर में वो बड़े फ्लैट और सरल सवाल थे। अमूमन ये सवाल आपको हर एक एग्ज़ाम में, हिंदी Tgt के हर एक एग्ज़ाम में देखने को मिल जाते हैं। वैसे ही कुछ सवाल थे, नया कुछ नहीं था इसमें। हाँ, हालांकि दो चार सवाल ऐसे हैं जिन पे आपत्तियां दर्ज की जा सकती है और लोग इन पर आपत्तियां लगा रहे हैं। शिक्षण विधियों के सवाल एकदम सरल से थे। एक दो सवाल ऐसा था जो कठिन था, या कठिन भी नहीं कहे तो थ्योरी से था, बाकी सब प्रैक्टिकल बेस्ड सवाल थे। आपने बीएड वगैरह में ये सब कुछ पढ़ा था, सीटेट क्लियर करके आए हैं तो ये सारे सवाल आपको आ रहे होंगे, ऐसा मेरा मानना है।
इस हिसाब से अगर पूरे पूरे पेपर का विश्लेषण किया जाए, यानी कि 200 नंबर का जो पेपर था उस पूरे पेपर का विश्लेषण किया जाए, तो कुछ बातें हैं जिनको ध्यान में रखकर मैंने कट ऑफ निर्धारित की है। फर्स्ट ऑफ ऑल, ये पेपर ऑनलाइन था। Tgt के और पीजीटी के एग्जाम्स अमूमन ऑनलाइन नहीं होते हैं, ऑफलाइन ही मोड होते हैं, लेकिन अब सभी जगह ये ऑनलाइन मोड में पेपर हो रहे हैं। ऑनलाइन मोड था, लेकिन ऑनलाइन मोड में भी DSSSB का एक अलग ही तरीके का वो पेपर कंडक्ट करवाने का तरीका है, जिसमें सारे के सारे 200 सवालों को 20-20 के फेज में बांट दिए थे और एक फेज सबमिट करने के बाद ही आप नेक्स्ट पर पहुंच सकते थे, अन्यथा नहीं। समय कम था, 200 सवाल करने थे सिर्फ 120 मिनट में, जिसमें मैथ भी है आपके सामने, मेंटल एबिलिटी भी है आपके सामने, अंग्रेजी भी है आपके सामने। तो ये दिक्कत आई थी। मुझे लगा था कि मैक्सिमम लोगों ने जो हिंदी वाले थे उन्होंने 40 मिनट में बाकी के 100 सवाल किए और इससे पहले का पूरा समय जो है फर्स्ट पेपर के लिए दिया था। पैटर्न थोड़ा अजीब था, पैटर्न अभी डिस्कस किया आपके सामने। सिलेबस इसका नहीं था कोई, फर्स्ट पेपर का तो कोई सिलेबस ही नहीं था। सेकंड पेपर फिर भी अनुमान था कि इस तरीके का आएगा। पांचवा कारण जिनकी वजह से मुझे लगता है कि कट ऑफ थोड़ी सी डाउन रहेगी, वो ये कारण है कैटेगरी। जैसे एससी और एसटी के कैंडिडेट जो अदर स्टेट के हैं उनको तो शामिल किया गया है, लेकिन ओबीसी के कैंडिडेट्स को जो दिल्ली के रहने वाले हैं, दिल्ली के मूल निवासी हैं, उन्हीं को ओबीसी कैटेगरी का फ़ायदा दिया जाएगा। बाकी के जो ओबीसी कैंडिडेट हैं वो जनरल में काउंट होंगे। तो इस वजह से ओबीसी की कट ऑफ थोड़ी सी डाउन रहेगी। और इन सब के बाद नेगेटिव मार्किंग भी एक फंडा है, जिसकी वजह से मैंने ये कट ऑफ इस तरीके से डिसाइड की है। ये एक Anumanit कट ऑफ है, आपको पहले ही बता चुका हूँ। पेपर की पैटर्न और सवाल और बहुत से लोगों की प्रतिक्रियाएं आने के बाद लगभग पाँच दिन हो गए मुझे, पाँच दिन अध्ययन करने के बाद मैंने फिर ये कट ऑफ आपके सामने दी है। जनरल कैटेगरी के लोग जिनके 130 से 35 के बीच सवाल आ, आ, सही हो रहे हैं वो सेफ जोन में है, उनका सिलेक्शन होने के पूरे चांसेज है। ओबीसी कैंडिडेट मैंने पहले ही बताया था, सिर्फ दिल्ली वालों को ओबीसी माना गया है, बाहर के कैंडिडेट चाहे वो सेंट्रल लिस्ट में ओबीसी में है या नहीं है, ओबीसी में काउंट नहीं किए जाएंगे, वो जनरल के लिए फाइट करेंगे। इस वजह से ओबीसी की कट ऑफ थोड़ी सी डाउन रहेगी। 115 से 20, मैं कहूँगा कि 115 वाला सेफ है ओबीसी में, क्योंकि लगभग फॉर्म आए हैं 1800 के आसपास Tgt hindi male के, और उसमें से 50% लोगों ने एग्ज़ाम दिया है, तो इस वजह से कट ऑफ थोड़ी डाउन रहेगी। एससी कैंडिडेट 108 से 112 और एसटी की 102 से 105 के बीच मेरे हिसाब से Anumanit कट ऑफ है। तो जो लोग इस नंबरों के आसपास है वो बिल्कुल सेफ माने अपने आप को और आगे की कार्रवाई करें।
आप NET, KVS, DSSSB और NVS के एग्ज़ाम्स के लिए हमारे इस चैनल Hindi Wale Sir को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आपको यहाँ पर लेटेस्ट अपडेट्स मिलती रहेगी D triple S B, K V S, N V S.